Hello friends, welcome to my channel Angels of Bliss and I'm back with another tarot plus oracle reading video for you guys. आज का जो टॉपिक है वो होने वाला है काली माता की तरफ से आपके लिए मैसेज। काली माँ की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है। काफ़ी लोग जो है मुझे कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करते रहते हैं कि काली माँ की तरफ से वीडियो बनाऊं, तो इसलिए मैं काली माँ की तरफ से आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ। उनकी तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है, आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे आज। कलेक्टिव रीडिंग है गाइस, सो कुछ पॉइंट्स आप लोगों को हो सकता है कि परफेक्टली रेजोनेट हो जाए, कुछ पॉइंट्स हो सकता है कि किसी और के लिए है तो आप उनको let go कर दीजिए, ठीक है। आ, साथ ही एक अनाउंसमेंट है गाइस, फिफ्टींथ फरवरी से हमारा चक्रा बैलेंसिंग का कोर्स शुरू हो रहा है। उसमें चक्रास को बैलेंस कैसे करते हैं, कौन सा चक्रा किस चीज़ के लिए होता है, अगर वो बैलेंस्ड है तो क्या होता है, इम्बैलेंस्ड है तो क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, अगर एक्टिव है तो क्या प्रॉब्लम है, ओवर एक्टिव है तो क्या प्रॉब्लम है, ये सारी चीज़ें हम उसमें डिस्कस करेंगे। साथ ही आपको एक्ट उनको बैलेंस करने के लिए क्या खाना चाहिए, क्या पहनना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ ही आप अपने चक्रास भी बैलेंस कर पाओगे और अपने क्लाइंट्स के लिए या फिर अपने फ्रेंड्स के लिए, अपने फैमिली के लिए भी आप अपने उनके चक्रास भी बैलेंस कर पाओगे। ऑल्सो उसमें कौन से चक्रास के लिए कौन से क्रिस्टल्स होते हैं वो समझाया जाएगा, uh, और ऑल्सो इसेंशियल ऑयल्स के बारे बारे में डिस्कस किया जाएगा। एंड अगर आप मेडिटेशन नहीं करना चाहते, मेडिटेशन के अलावा आप चक्रास को बैलेंस करना चाहते हैं तो उसमें छोटी छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊं बताऊंगी मैं, जिसमें आप एवरीडे लाइफ में वो चीज़ें करके अपने चक्रास को बैलेंस कर पाएंगे। Okay, so if you guys are interested, course की फ़ीस सिर्फ सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ ओनली, छः सौ रुपये। अगर आपको कोर्स ज्वाइन करना है तो आप मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया है, उस पर से मुझे व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपको सारे डिटेल्स कोर्स के दे दूँगी एंड पेमेंट के भी दे दूँगी। आप कोर्स डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं जो फिफ्टीन फरवरी से शुरू हो रहा है। Okay, without further ado let's start with the reading. देखते हैं काली माँ की तरफ से आप लोगों के लिए क्या मैसेज है, काली माँ क्या मैसेज देना चाहती हैं आप लोगों को, ये देखते हैं। मैं जब शफल कर रही हूँ, काली माँ को रिक्वेस्ट कीजिए कि आपके लिए एक्यूरेट रीडिंग दे, ऑन पॉइंट रीडिंग दे। आपके जो मन में सवाल है उनके आंसर्स आपको इस रीडिंग से मिले, इसके लिए प्रार्थना कीजिए। काली माँ से प्रार्थना कीजिए कि आपके ज़िंदगी का सब कुछ नेगेटिव, सब कुछ ईविल वो ख़त्म कर दे, आपको पॉजिटिविटी की तरफ ले जाए, आपको प्रोटेक्शन दे, आपको सक्सेस दे, इसकी प्रार्थना कीजिए। देखते हैं आपके लिए क्या कार्ड्स आ रहे हैं।
Okay, we have ace of swords. Definitely मुझे दिखाई देता है कि किसी बुरी शक्ति पे काली माँ जो है घाव करके आपको सेव करने वाली है, ये डेफिनेटली दिखाई देता है। किसी बड़ी समस्या से आप बाहर आते हुए मुझे दिखाई दे रहा है। काली माँ जो है आपको मैसेज देना चाह रही है कि सारी जो बड़ी परेशानियाँ आपकी ज़िंदगी में थी उसके ऊपर आ, काली माँ जो है आपको उनसे आपको विक्ट्री देने में हेल्प करने वाली है, जीत देने में आपको हेल्प करने वाली है। साथ ही आ, काली माँ की तरफ से मैसेज है कि कोई प्यारा प्यारा इंसान, दिल के करीब इंसान, उससे शायद आपकी बात शुरू हो जाए, कम्युनिकेशन शुरू हो जाए, जिसके साथ सेपरेशन आया था, जिसके साथ दिक्कत शुरू हुई थी, उस वो दिक्कत सारी ख़त्म हो रही है और आप दोनों एक दूसरे से बात करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो। साथ ही काली माँ जो है वो कह रही हैं कि अगर आप ट्रैवल के प्लान्स बना रहे हो तो काली माँ का आशीर्वाद आपके साथ में रहेगा, ज़रूर आप ट्रैवल के लिए प्लान्स बना सकते हो। ओके, uh, साथ ही दिखाई देता है, जैसे मैं कह रही थी, किसी बड़ी समस्या पे आप जीत पाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो, जीतते हुए दिखाई दे रहे हो, एक विक्ट्री वाला फीलिंग आपके लिए दिखाई देता है मुझे। साथ ही आपके इमोशंस जो हैं उनके ऊपर काबू पा रहे हो आप, आपके इंट्यूशंस काफ़ी हाई रहने वाले हैं। सो, काली माँ की तरफ से ये मैसेज है कि अगर दिल से कोई फीलिंग आए इस इस स्पेसिफिक महीने में, जब भी, भी आप ये वीडियो देख रहे हो, ये टाइमलेस रीडिंग है, ठीक है, टाइम का कोई लिमिटेशंस नहीं है इसको, टाइमलेस है। जब भी, भी आप ये वीडियो देख रहे हो उस वक्त में अगर दिल में कोई चीज़ है आपके, चाहे ज़माना उसको कह रहा हो कि वो आपके लिए अच्छी है, पर अगर आपको आपको स्पेसिफिकली दिल से अंदर से अगर आपको लग रहा है कि वो चीज़ आपके लिए बुरी है, या फिर कोई इंट्यूशन है किसी चीज़ को लेकर बहुत स्ट्रॉन्ग गट फीलिंग है कोई स्ट्रॉन्ग, तो अपने गट फीलिंग को जो है उसको ही आप प्रायोरिटी दीजिए। काली माँ कह रही है कि दिल, आपके दिल तक मैं मैसेज पहुंचा रही हूँ, अभी डिसीजन लेना आपके हाथ में, पर दिल तक तुम्हें एक पेट में तुम्हारे फीलिंग में छोड़ रही हूँ, आगे तुम डिसीजन ले लेना, ठीक है। तो वो इंट्यूशन जो है वो काली माता की तरफ से होगा आपके लिए, तो उस पर बहुत ज़्यादा फोकस कीजिए। Okay, also we have other cards which are saying कि थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, कोई भी डिसीजन जो है जल्दबाजी में ना ले, सही वक्त उस चीज़ के लिए आएगा। आपको लगेगा, आपको लोग कह, कहने की कोशिश करेंगे कि ये आखिरी मौका है आपके लिए, पर ऐसा नहीं है, और मौके आएंगे ज़िंदगी में, तो जल्दबाजी में कोई डिसीजन मत लेना, ठीक है। आराम से पेशेंस रखिए, सोच विचार कीजिए और फिर डिसीजन तक पहुंचिए, ठीक है। ऑल्सो आप लोगों के लिए आ, मुझे समवेयर एक एक जैसे मैं कह रही थी एक जर्नी आती हुई मुझे दिखाई दे रही है। तो उस जर्नी से आपको फ़ायदा हो फ़ायदा होगा, ये आपको आ, काली माँ की तरफ से मैसेज है। फॉर एग्जांपल अगर वर्क से रिलेटेड आप ट्रैवल कर रहे हो या फिर लव से मिलने यानी कि लवर से मिलने के लिए अगर आप ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हो, आप कहीं पर ट्रिप जा रहे हो फैमिली के साथ या फिर फ्रेंड्स के साथ, जो भी है उसमें उस ट्रिप में जो है आपको आशीर्वाद देती हुई काली माँ मुझे दिखाई दे रही है। एंड साथ ही उस ट्रिप से आपको फ़ायदा हो, यानी कि अगर बिजनेस ट्रिप पे जा रहे हो तो उस ट्रिप पे आपको फ़ायदा हो, इसकी इसको आ, इसकी गारंटी आपको काली माँ जो है वो दे रही है फॉर श्योर। साथ ही एक बुरे, जैसे मैं कह रही थी ना आपको कि बुरे वक्त से एक अच्छे वक्त की तरफ आगे बढ़ रहे हो, ये दिखाई देता है। काली माँ का आशीर्वाद आपके साथ उस अच्छे वक्त के लिए है, ये भी दिखाई देता है। देखते हैं और क्या कार्ड्स हैं और स्ट्रेट ऑन पॉइंट मैसेजेस क्या आ रहे हैं काली माँ की तरफ से आपके लिए। ओके, दो कार्ड्स आए हैं, embrace your power, nurture yourself first, और एक कार्ड देखते हैं हम लोग, वेकअप कॉल। ठीक है, जैसे मैं कह रही थी आप लोगों को, लोग काफ़ी सारे आपके आसपास ऐसा बोलेंगे कि ये लास्ट डिसीजन, ये लास्ट चांस है या फिर कुछ है, बट आपके इंट्यूशंस पे फोकस कीजिए, ठीक है। आ, किसी बड़े समस्या से गिर आप हो सकता है कि जूझ सकते हो, किसी और के बारे में मत सोचो, किसी और के डिसीजंस के हिसाब से, किसी और के ओपिनियंस के हिसाब से अपने डिसीजंस ना लो, आपके इंट्यूशंस पे ट्रस्ट करो, ठीक है। आ, काली माँ आपको साइंस दे रही है, आपको कहीं ना कहीं कुछ कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में से फील करा रही हैं आपको कि आपको ये नहीं करना चाहिए, तो उस पर फोकस कीजिए, ठीक है। अगर लॉन्ग लॉस्ट लवर को कॉल करने के बारे में सोच रहे थे आप, किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में पड़ने ही वाले थे आप, तो काली माँ जो है आपको लास्ट मोमेंट पे सेव करते हुए मुझे दिखाई दे रही है कि ये चीज़ मत करो या फिर ये चीज़ से दूर रहो। तो अपने इंट्यूशंस को ट्रस्ट करो, आसपास से जो आपको साइंस मिल रहे हैं उस पर फोकस करो, क्योंकि काली माँ जो है स्वयं आपसे कम्युनिकेट करना चाहती हैं, आपको मैसेज दे रही हैं, आपको अच्छी चीज़ों की तरफ गाइड कर रही हैं, ठीक है। अपने आप के ऊपर ज़्यादा फोकस करो, नर्चर योरसेल्फ फर्स्ट, अपनी केयर करो, अपनी फ़िक्र करो, दुनिया के बारे में ज़्यादा ना सोचो, लोग क्या कहते हैं, यानी कि लोग क्या कहेंगे इसके बारे में मत सोचो, अपने बारे में सोचो, अपनी केयर करो, अपनी फ़िक्र करो, बस और कुछ नहीं, ठीक है। आप पावरफुल हो, काली माँ कह रही है कि तुम पावरफुल हो, तुमको पावरफुल बनाया गया है, अपनी पावर किसी और के हाथ में मत दो, ठीक है। अपनी पूरी ज़िंदगी की जो जो क्या कहते हैं उसे, ज़िंदगी का जो पूरा पाथ है आपका वो किसी और के नाम मत कर दो, ठीक है। आपकी पूरी प्रॉपर्टी जो है, आपने आपकी जमा पूंजी जो है ज़िंदगी में, आपके थॉट्स, आपका आपका शरीर, आपके विचार या फिर कुछ भी जो भी है आपका, वो सब कुछ दूसरे के हिसाब से चेंज मत करो या फिर कॉम्प्रोमाइजेस इतने भी ज़्यादा मत करो कि आप अपने आप को खो दो उसमें, ठीक है। आप भी उतने ही इम्पोर्टेंट हो, अपनी पावर समझो, अपनी पावर को अपने पास रखो, ठीक है। एम्ब्रेस करो, उसकी रिस्पेक्ट करो। वील सी और क्या मैसेजेस आ रहे हैं, किसी स्पेसिफिक राशि के लिए कोई मैसेज आ रहा है क्या, वो भी देखेंगे हम लोग। ओके, कैप्रिकॉन के लिए आ रहा है कि the end of tough tough cycle approaches. Capricorn राशि के लिए मैसेज आ रहा है। अदरवाइज भी अगर आपका कोई भी sun sun sign, moon sign, star sign जो भी कैप्रिकॉन है, आप उस हिसाब से ले सकते हो। Then we have new start is coming, जैसे मैं कह रही थी, नया नया बिगनिंग आप लोगों के लिए, किसी बड़े परेशानी के ऊपर जीत पाते हुए आप दिखाई दे रहे हो, तो नई बिगनिंग्स आपकी लाइफ में आ रही है। और फायरी क्लाइमैक्स अप्रोचेस, जैसे मैं कह रही थी आप लोगों को, दोनों कार्ड्स आप लोगों के लिए आए हैं, एरिस के लिए है, अगेन एरिस जब आता है तो एरिस, लियो, सैजिटेरियस तीनों राशियों के लिए मैं बोलती हूँ ये। एंड कैप्रिकॉन जब आता है तो अगेन टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, इन तीनों राशियों के लिए हो सकता है। सो, ये जो दो मैसेजेस हैं specially Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, इन इन बैचेस के लिए हो सकता है। एंड उसमें भी आपकी चाहे सन साइन, मून साइन या फिर स्टार साइन, इन तीनों में से कोई भी, इन छः छः में से कोई भी हो, आपके लिए ये मैसेज लागू पड़ता है। और फायरी क्लाइमैक्स अप्रोचेस, विक्ट्री पा रहे हो आप, जीत पा रहे हो, ओके। एंड साथ ही end end of tough cycle, जैसे सेम मैं आपको स्टार्टिंग जो है टैरो में वही आया था आप लोगों के लिए, तो एक डिफ़िकल्ट वक्त जो था आपके लिए वो ख़त्म हो रहा है, दैट इज़ एंडिंग. आप जो है शांति की तरफ बढ़ रहे हो, आप एक न्यू बिगिनिंग की तरफ बढ़ रहे हो, अपनी ज़िंदगी का नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ रहे हो। सो डेफिनेटली काली माँ जो है वो आपके साथ में है, आपके पास में है, उनके ब्लेसिंग्स आपके साथ में है। सो डेफिनेटली बेफिक्र रहिए, अपने इंट्यूशंस को ट्रस्ट कीजिए, अपने आप को सबसे पहली प्रायोरिटी दीजिए, किसी के बातों में मत आइएगा। काफ़ी ऐसे लोग हैं आपके आसपास जो आपको गलत सलाह दे रहे हैं, पर यूनिवर्स की तरफ से, काली माँ की तरफ से जो साइंस आ रहे हैं आपको उस पर फोकस कीजिए, ठीक है। अपने चक्रास बैलेंस रखिए, काली माँ से प्रार्थना करते रहिए, उनके भक्त बने रहिए, ओके। उनके भजन, उनका नाम जाप करना, उनके मंत्र, उस पर फोकस कीजिए। काली माँ हमेशा आपके साथ में रहेंगी, वो हमेशा आपके साथ में है। वो कह रही हैं कि अपने लिए, अपने लिए स्टैंड लो, अपनी पावर जो है उसको समझो, उसको ग्रो करो, मैं तुम्हारे साथ में हूँ, okay. So this was the reading guys, Kali माँ की तरफ से आपके लिए मैसेज। अगर चक्रा बैलेंसिंग के लिए एनरोल करना है तो नीचे व्हाट्सएप के डिस्क्रिप्शन में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप वहाँ से मुझे मैसेज कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए गाइस, कॉल मत कीजिए, व्हाट्सएप करना, मैं आपको डेफिनेटली सारी चीज़ें डिटेल डिटेल में बता दूंगी। Okay, thank you so much guys for joining me in today's reading. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आज स्पेशल प्रेयर्स कर रही हूँ काली माँ के लिए, आ, तो अगर आप चाहते हो कि मैं मेरे प्रेयर्स में आपका नाम इंक्लूड करूं तो नीचे कमेंट बॉक्स में thank you for the prayers ज़रूर लिखिए, आपका नाम भी लिख देना, तो मैं आप मेरे प्रेयर्स में आपको आपका नाम डेफिनेटली इंक्लूड करूंगी काली माँ के लिए। एंड uh, उनसे प्रार्थना करूंगी कि आपकी ज़िंदगी में जो है ये विक्ट्री आपको जल्द से जल्द मिले, जो भी प्रॉब्लम्स हैं उससे आप जल्द से जल्द बाहर आए एंड एक न्यू बिगिनिंग आपकी लाइफ में जल्द से जल्द शुरू हो। ओके, मेरे सेकंड चैनल bliss world को भी सब्सक्राइब कीजिए, उसमें आज मैंने लव से रिलेटेड वीडियो अपलोड किया है, क्या वो आपको मिस करते हैं, क्या वो आपको याद करते हैं, ये वाला वीडियो मैंने आज बनाया हुआ है उस चैनल पे। आई बटन में उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, चैनल की भी लिंक आपको मिल जाएगी। Thank you so much guys for joining me in today's reading. I will see you in my next video. Till then bye bye, enjoy and stay blessed.